So hey guys, this is Sandeep here and you are watching Chromatech YouTube channel. तो आज एक और अपडेट लेके आया हूँ एंड्रॉयड आर android11 का रेडमी के Note 5 Pro device के अंदर। और ये जो आपको रोम मिलती है ये एक अनऑफिशियल रोम है बाय AEX, और ये AEX का फुल नेम है Aosp extended rom। और काफ़ी अच्छी जो है ऑप्टिमाइजेशन आपको इस रोम के अंदर मिल जाती है विद Android11 का सपोर्ट, और काफ़ी सारे फीचर्स भी आपके इस रोम के ऊपर वर्किंग है। तो वीडियो को शुरू करते हैं गाइस। अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ऑल पे कर लेना और लाइक भी यहाँ पे ज़रूर से कर देना यार। तो चलो वीडियो को सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेटिंग की ओर से। तो यहाँ पे चलते हैं सबसे पहले अबाउट फ़ोन के अंदर, और यहाँ पे आप देख सकते हो एंड्रॉयड वर्जन है जो आपको 11 मिलता है आउट ऑफ the box, आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद अगर बात करें सिक्योरिटी पैच लेवल बिल्कुल लेटेस्ट दिया है सितंबर का। उसके बाद जो एक्सटेंडेड वर्जन है वो आपको V8.0 मिलता है, और ये एक अनऑफिशियल अपडेट है, ऑफिशियल आने में अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा तो उसका आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। एंड जो गूगल प्ले सिस्टम अपडेट है वो 11 का आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट अगर कर्नल की बात करें तो इसके अंदर जो डिफॉल्ट कर्नल था वो एक्सटेंडेड का था, बट मैंने यहाँ पे अग्नि 9.9 जो कि I think आज ही रिलीज हुआ है, 9.9 ES stable वाला जो है कर्नल इंस्टॉल किया है, और उसके साथ मैं आपको इसकी परफॉर्मेंस चेक करवाऊंगा और क्या यहाँ पे अगर आप उसको फ्लैश करते हो तो आपको कोई बग देखने को मिलती है या नहीं, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर ज़रूर से बताने की कोशिश करूंगा। तो गाइज अब बात करते हैं सिस्टम की। तो सिस्टम के अंदर एडवांस के अंदर जाओगे तो सिस्टम अपडेटर मिल जाता है, बट ये वर्क नहीं करेगा। अनऑफिशियल अपडेट के अंदर या अनऑफिशियल रोम के अंदर अपडेटर आपका वर्क नहीं करता। अगर बात करें गेस्चर्स की तो यहाँ पे पावर मेन्यू के अंदर डिवाइस कंट्रोल्स मिल जाते हैं। उसके बाद अगर बात करें सिस्टम नेविगेशन की तो यहाँ पे आपको जो है लेफ्ट और राइट एज की सेंसिटिविटी के रिलेटेड कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं। और टू बटन को Android 11 के अंदर I think remove कर दिया है परमानेंटली, तो आपको टू बटन का सपोर्ट यहाँ पे नहीं मिलेगा। थ्री बटन को यूज तो आपको सिक्योरिटी के लिए अभी फिलहाल तो Android 11 के अंदर फिंगरप्रिंट का सपोर्ट देखने को मिलता है। फेस अनलॉक आपका मिसिंग रहेगा। आपको काफ़ी सारी रोम्स के अंदर आपने देखा भी होगा कि फेस अनलॉक नहीं मिल रहा। तो हम यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड को चेक कर लेते हैं, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सो कुछ इस टाइप से आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड इस Aosp extended ROM के ऊपर मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी है और कोई भी आपको इशू यहाँ पे फेस करना नहीं पड़ेगा। साउंड के अंदर बात करें तो लाइव कैप्शंस का ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे और भी कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो, तो वो आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं। अगर बात करें इसके अंदर बैटरी की तो बैटरी काफ़ी अच्छी है, आपको सिक्स टू सेवन आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम इजीली मिल जाएगा और चार्जिंग के अंदर भी आपको कोई भी इशू फेस करना नहीं पड़ेगा।
अगर बात करें उसके बाद वाईफाई कॉलिंग की तो वो I think अभी वर्क नहीं करेगा एंड कैरियर वीडियो कॉलिंग भी आपका वर्क नहीं करेगा। सो इनिशियल अपडेट्स हैं, उसके लिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना पड़ सकता है। नाउ जब आप इस रोम को फ्लैश करोगे तो आपको जो डिफॉल्ट लॉन्चर मिलेगा वो यहाँ पे क्विक स्टेप का मिलेगा, बट मैंने इसके अंदर है जो PIXEL LAUNCHER इंस्टॉल कर रखा है उसका मैं फ्लैशिंग मेथड आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में। तो यहाँ पे ऐप्स एंड नोटिफिकेशन के अंदर आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन के अंदर जाओगे तो नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाता है, जिसको आप इनेबल कर सकते हो और ये काफ़ी यूजफुल फीचर है android11 का। उसके बाद अगर मैं आपको यहाँ पे जो है लॉन्चर दिखाऊं डिफॉल्ट ऐप्स के अंदर जाके, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। होम लॉन्चर मैंने रिप्लेस कर दिया है PIXEL LAUNCHER, और ये PIXEL LAUNCHER है जो आपको android 11 का देखने को मिलता है। तो वो भी मैं बताऊंगा कि आपको कैसे इंस्टॉल करना है, जस्ट वीडियो को वॉच करते रहो। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो app opening and closing speed काफ़ी ज़्यादा जो है एक्यूरेट और काफ़ी फास्ट है। कोई भी आपको लैग स्टार्टर बिल्कुल भी आपको लैग फील नहीं होगा अगर आपने यहाँ पे इसको जो है एक बार यूज़ कर लिया। I think आपको ये काफ़ी अच्छा लगने वाला है। कोई भी रैम मैनेजमेंट के अंदर भी आपको इशू नहीं फेस करना पड़ेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी फास्ट है android 11 और काफ़ी अच्छे से ये वर्क करता है, और जो पिल वगैरह वो भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्क करती है। और ये कुछ आपको रिसेंट पैनल मिलता है विद PIXEL LAUNCHER। अगर आप जो है क्विक स्टेप वाला लॉन्चर यूज करोगे सिर्फ आपको स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बट जो ये सिलेक्ट का ऑप्शन है ये आपका मिसिंग रहेगा। तो ये फीचर भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। सो वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा वीडियो के एंड में। तो अभी हम यहाँ पे कुछ और फीचर्स की बात करते हैं। तो मैंने इस जो है अपडेट को या इस रोम को है रूट कर रखा है with the help of Magisk. I think ये कैनरी वर्जन तो नहीं है, बट यहाँ पे जो है इसको पैच किया गया android 11 के लिए। यहाँ पे जो है सेफ्टी नेट बाय डिफॉल्ट आपको जो है फॉल्स मिलेगा, बट आप मैजिस्क हाइड इनेबल करने के बाद इसके अंदर है जो इसको पास कर सकते हो। अगर बात करें डिवाइस के सर्टिफिकेशन की तो वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। जैसे सेटिंग के अंदर जाएंगे तो डिवाइस आपका नॉट सर्टिफाइड आएगा, तो आप इसको भी सर्टिफाई कर सकते हो with the help of clear data. And अगर बात करें बैंकिंग ऐप्स की तो बैंकिंग ऐप्स आपके काफ़ी अच्छे से वर्किंग है, कोई भी आपको इशू नहीं आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। और कुछ और फीचर की बात करूं तो यहाँ पे आपको प्राइवेसी काफ़ी अच्छी मिल जाती है android 11 के अंदर। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको मैसेज आ चुका है गूगल प्ले सर्विसेज एरर। यहाँ पे आपको जो है कुछ एक्शन सेट करने पड़ेंगे, इसके अंदर जो है इसका, अ, फ़ोन वगैरह की आपको परमिशन देनी पड़ेगी। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक एनिमेशन देखने को मिल जाता है। ये काफ़ी अच्छा एनिमेशन है, आप यहाँ पे देख सकते हो। इस टाइप से आपको एनिमेशन देखने को मिल जाएगा और यहाँ से आपको जो है मैन्युअली इसके अंदर परमिशन देनी पड़ेगी। ऑटोमेटिक कोई भी आपका जो है ऐप परमिशन को एक्सेस नहीं कर पाएगा android 11 के अंदर।
नाउ दोस्तों, अब यहाँ पे बात करते हैं कि आपका जो इस रोम के ऊपर क्या चीज़ वर्किंग है और क्या चीज़ यहाँ पे वर्क नहीं करती। तो मैं आपको दिखा दूं तो सबसे पहले आपका यहाँ पे वोल्टी जियो का सिम मैंने इसके अंदर डाल रखा है, तो वोल्टी काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, कोई भी इशू नहीं आया। वाईफाई आपका काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, ब्लूटूथ आपका काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, फ्लैश लाइट आपका काफ़ी अच्छे से वर्किंग है एंड ऑटो रोटेशन का आपके सेंसर वगैरह सभी वर्क करते हैं और mobile data of course working है और लोकेशन भी आपका जीपीएस वगैरह वर्क करता है, हॉटस्पॉट भी आपका यहाँ पे वर्क करेगा और डेडिकेटेड आपको यहाँ पे जो है Android 11 का स्क्रीन रिकॉर्डर मिल जाता है जिसके अंदर रिकॉर्ड ऑडियो कर सकते हो and show touches on screen का ऑप्शन मिल जाता है और मिनिमल सा आपको एक स्क्रीन रिकॉर्डर मिलता है इसके अंदर। सो आपको इसी से अभी फिलहाल तो काम चलाना पड़ेगा। और क्या वर्क नहीं करता वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे कॉलिंग आपकी वर्किंग है बट यहाँ पे जो अप्रॉक्सीमिटी सेंसर है वो यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा। आप यहाँ पे देख सकते हो प्रॉक्सिमिटी सेंसर आपका जो वर्क नहीं करेगा बट कॉलिंग आपके काफ़ी अच्छे से हो जाती है। कॉलिंग के अंदर सच एज कोई इशू नहीं फेस करना पड़ेगा। जी हाँ, तो अब यहाँ पे बात करते हैं इनबिल्ट कैमरा की। तो आपको मिलता है यहाँ पे ओपन कैम, बट यहाँ पे आप यूज कर सकते हो जी कैम 7.4 को और इसके अंदर camera mode portrait and night side तो काफी अच्छे से वर्किंग है बट जो वीडियो मोड है वो यहाँ पे डेड रहता है आपका डिफॉल्ट कर्नल, और अगर आप अग्नि का फ्लैश करोगे दोनों के ऊपर आपका ये डेड रहता है। बट टी आर कैमरा उसके अंदर आपका वीडियो मोड भी यहाँ पे वर्किंग है और काफ़ी सारे और भी जो जितने भी मोड है आपके काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। सो टी आर कैमरा आप जो है यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से ये वर्क करता है। अब बात करते हैं अग्नि के साथ Android 11 की जो है परफॉर्मेंस कैसी है। तो इनिशियल अपडेट है, उतना ज़्यादा आपको स्टेबल नहीं मिलता, उतनी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे आप स्कोर देख सकते हो, ये काफ़ी अच्छा one lakh sixty one thousand five hundred seventy nine का स्कोर मिल जाता है अग्नि 9.9 स्टेबल जो कर्नल है उसके साथ और विद Android 11। तो काफ़ी अच्छा स्कोर है। आप जो है गेमिंग वगैरह काफ़ी अच्छी कर सकते हो अग्नि के साथ, जो है गेमिंग ओपी रहती है। तो इस जो है रोम को फ्लैश करने के लिए आपको सिंपली ऑरेंज फॉक्स का लेटेस्ट वर्जन यूज़ करना पड़ेगा। अगर आपके पास कोई और रिकवरी है तो आपको बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन उसका यूज़ करना पड़ेगा। सो, सबसे पहले आपको वाइप के अंदर आ जाना है, Dalvik cache, system vendor data, इन सबको स्वाइप टू वाइप कर देना है। उसके बाद आपको जो Android 11 की AEX वाली जो फाइल है उसकी जिप फाइल है उसको फ्लैश करना पड़ेगा। उसके बाद आप है जो निक ऐप्स बेसिक वाले यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे बेसिक वाले जो है निक जी ऐप्स को फ्लैश किया है Android 11 के, तो उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और रही बात आपको PIXEL LAUNCHER की, तो नीचे एक जो है जिप का मैं लिंक देता हूँ फ्लेम जी एप्स का एड ऑन का, तो आपको सिंपली उसको जो है यहाँ पे फ्लैश कर देना है। एंड उसके बाद आपको डिवाइस पर्सनलाइजेशन का जो सर्विसेज होती है उसको यहाँ पे अपडेट करना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर से। तो उसके बाद आपका जो है ये सभी फीचर्स और ये PIXEL LAUNCHER भी आपका काफ़ी अच्छे से इंस्टॉल हो जाएगा।
एंड रही बात मैजिस्क की, तो आप यहाँ पे रूट करना चाहते हो तो कर सकते हो, उसका भी मैं आपको लिंक नीचे दे दूंगा, आप मैजिस्क वो वाला फ्लैश कर सकते हो एंड अपना जो है डेटा वगैरह भी रिस्टोर कर सकते हो। सो गाइज इतना ही था इस AEX update के लिए android 11 के लिए। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो लाइक जरूर करना यार, और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे एक न्यू ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।